गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स मैं Dr Rajshree. मैं आपको बताऊँगी आज कि गयासुद्दीन बलबन के शासनकाल के बारे में। जब हम ये टॉपिक शुरू करेंगे तो हम देखते हैं इसका प्रारंभिक जीवन। ये इल्बरी जाति से संबंधित था और इसका जन्म तुर्किस्तान में हुआ था, ठीक है? इसके बाद इसको किशोरावस्था में बेच दिया गया मंगोलों के हाथों। उसके बाद ये बगदाद के ख्वाजा जमालुद्दीन को बेचा। उसके बाद ये इल्तुतमिश ने इसको खरीद लिया। चूँकि ये प्रारंभ से ही योग्य व्यक्ति था, इसलिए इल्तुतमिश ने इसे खास बरदार के रूप में नियुक्त कर लिया। इसके बाद रजिया सुल्तान के काल में ये अमीर शिकार के पद पर नियुक्त हुआ। सुल्तान मशहूर शाह को पदच्युत करके नासिरुद्दीन को सुल्तान बनाने का काम भी इसी ने किया। इसके बाद नासिरुद्दीन की मृत्यु के बाद गयासुद्दीन की उपाधि लेके ये इस गद्दी पे बैठा। किस गद्दी पे? सल्तनत काल के सुल्तान की गद्दी पे बैठा। अब हम देखते हैं कि जैसे ही सुल्तान मिला तो इसमें इसकी प्रारंभिक समस्याएँ बहुत आई। जैसे आपको पॉइंट आउट किया है कि पहला ये, इस समय राज्य तो बिल्कुल दुर्बल हो चुका था। हम देखते हैं कि इल्तुतमिश के बाद जिस कुतुबुद्दीन ऐबक ने जो सल्तनत खड़ी की थी, इल्तुतमिश ने उसको संगठित करने की कोशिश की, लेकिन उसकी मृत्यु के बाद क्या हुआ? उसकी मृत्यु के बाद आपस में सत्ता को पाने के लिए बहुत अधिक लड़ाई झगड़े होने लगे। अमीर जो वर्ग था, वो ऐसा शासक चाहता था जो उनके हाथों की कठपुतली बनी रहे। उसी में रजिया सुल्तान ने थोड़ी कोशिश की, लेकिन वो सफल नहीं हो पाई। उसके बाद आराम शाह बना, मसूद शाह बना। और जब नासिरुद्दीन तो बिल्कुल बलबन के हाथों की कठपुतली ही बन के रह गया। और तो देखते हैं कि इसमें राजत्व की समस्याएँ बड़ी दुर्बल थी। दूसरी है दुर्बल आर्थिक स्थिति थी। जब शासक ही योग्य नहीं था तो आर्थिक स्थिति भी बहुत अधिक दुर्बल हो चुकी थी। इसके बाद इस काल में मेवाती और राजपूत भूमिपतियों, इनकी लूटपाट चालू हो गई थी, ठीक है? जो मेवाती जो लूटपाट करते थे, राजपूतों का पुनरुत्थान हो गया। जैसे ही दिल्ली सल्तनत में जो शासक था, वो कमज़ोर हुआ तो जो राजपूत राज्य जो इल्तुतमिश के द्वारा पराजित करके जिन क्षेत्रों पर अधिकार कर लिया गया था, वो धीरे धीरे क्या हो गए, स्वतंत्र होने लगे। और फिर अगला आता आपका मंगोल आक्रमण का भय। आपको पता है कि इल्तुतमिश के कार्यकाल में ही मंगोल आक्रमण आक्रमणकारी जलालुद्दीन मंगबर्नी भारत की सीमा पे आ गया था। तो कैसे कैसे वो संकट टल गया था, लेकिन उसके बाद भी जो उसका प्रतिनिधि था, वो निरंतर भारत आने की फिराक में था और भारतीय साम्राज्य में निरंतर ये डर बना हुआ था। तो हम देखते हैं कि इसी प्रकार की प्रारंभ में बहुत अधिक समस्याएँ थी, ठीक है? लेकिन चूँकि बलबन एक योग्य शासक था तो धीरे धीरे उसने इन समस्याओं को दूर करने का प्रयास किया। तो पहला आपका आता है बलबन का राजत्व सिद्धांत। उसने जो पहला पॉइंट किया समस्याओं को दूर करने के लिए, वो था बलबन ने अपने राजत्व सिद्धांत को बहुत अधिक क्या बनाया? बहुत अधिक वो करने की कोशिश की, उसने उसको आ, उसने उसको सुदृढ़ बनाया। उसमें सबसे पहला काम किया उसने, सुल्तान ईश्वर का प्रतिनिधि है। उसका ये मानना था, उसने जनता में प्रचलित करवाया कि सुल्तान कोई आम व्यक्ति नहीं है, बल्कि वो ईश्वर का प्रतिनिधि है। दूसरा उसने कहा कि ताज को हमेशा गौरवमय होना चाहिए, सुल्तान के अधिकार असीमित है। इस प्रकार उसने निरंकुश शासन की स्थापना का प्रयत्न किया। इसने कहा सुल्तान को हमेशा अपने कर्तव्यों के प्रति सजग रहना चाहिए, ज़रूरत पड़ने पर रक्त और लोह की नीति भी अपनानी चाहिए। अर्थात ज़रूरत पड़ने पर रक्त की लोह की नीति का मतलब क्या है कि दल बल से भी अपना काम अगर करना पड़े तो करना चाहिए। सांस्कृतिक उन्नति को प्रोत्साहन देना चाहिए, निष्पक्ष न्याय प्रदान करना चाहिए, काफिरों का उन्मूलन और धर्म का प्रसार, अर्थात उसने इस्लाम धर्म पर ज़ोर दिया। इसके अलावा राजनीति को धर्म से अलग रखना चाहिए, स्वयं के चरित्र को शुद्ध रखना चाहिए, जन कल्याण के लिए प्रयत्नशील रहना चाहिए और उच्च वंश के लोगों को ही प्रशासन में महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्त किया जाना चाहिए। तो हम देखते हैं कि उसने महत्वपूर्ण रूप से जो राजत्व सिद्धांत था या जो राजा का जो पद था या सुल्तान का जो पद था, उसको गौरवमय बनाने की कोशिश की, ताकि जो आम जन है वो उसका विरोध नहीं करे, वो ये समझ जाए कि रा, जो राज सिंहासन पर जो व्यक्ति बैठा है वो कोई आम आदमी नहीं है, बल्कि वो पैगंबर के बाद दूसरा व्यक्ति है जो ईश्वर ने उसको खुद ने नियुक्त किया है। ठीक है। दूसरा उसने महत्वपूर्ण जो कार्य किया वो था केंद्रीय शासन को सुदृढ़ करना। उसने अपने प्रांतीय सूबेदारों पर कठोर नियंत्रण रखा और शाही आदेशों की अवहेलना करने वालों के विरुद्ध सख्त कार्रवाई की। इससे क्या हुआ? इससे यह हुआ कि जो सुल्तान की जो जो प्रतिष्ठा थी, जो गिर गई थी, उसने उसको वापस बनाने की कोशिश की। पर हम देखते हैं कि जैसे बलबन ने आपको, अभी मैंने आपको ऊपर समस्याएँ बताई थी, तो उन समस्याओं में उलझा रहने के कारण बलबन प्रांतीय शासन व्यवस्था को उतना गतिशील नहीं कर पाया जितनी आवश्यकता थी। उसे अपने शासनकाल में कई बार प्रांतीय सूबेदारों के विद्रोह का भी सामना करना पड़ा। इस संबंध में उसने प्रांतीय सूबेदारों को कुछ वर्षों की सेवा के बाद एक प्रांत से दूसरे प्रांत को स्थानांतरित करने की नीति लागू की, ताकि प्रांतपति स्थानीय सरदारों तथा नागरिकों से घनिष्ठता बढ़ाकर अपनी शक्ति को सुदृढ़ नहीं कर सके। इस प्रकार उसने जो सूबेदार थे उनके स्थानांतरण की नीति अपनाई। अगला उसने ये किया कि उसने किसी निम्न वंशीय व्यक्ति और किसी अयोग्य व्यक्ति को महत्वपूर्ण पद पर नियुक्त नहीं किया। उसका यह मानना था कि हिंदुओं को तो निम्न पदों पर भी नियुक्त नहीं किया जाना चाहिए और महत्वपूर्ण पदों पर सिर्फ़ उसके विश्वास पात्र जो व्यक्ति थे उनको वो, उनको ही वो नियुक्त करता था। इससे क्या हुआ? इससे केंद्रीय शासन उसका सुदृढ़ हुआ। उसके पहले के शासकों के काल में जो सत्ता धीरे धीरे हाथ से फिसलती जा रही थी, उसने उसको समेटने की कोशिश की।
अगला जो महत्वपूर्ण जो कदम उसने उठाया वो था सेना का पुनर्गठन। क्योंकि आपको ये पता है कि कोई भी राजवंश सेना के बल पर ही चलता है और वो भी निरंकुश राजवंश जिसके अंदर जो व्यक्ति सर्वाधिक शक्तिशाली वही होगा जिसकी सेना ज़्यादा सुदृढ़ होगी या ज़्यादा शक्तिशाली होगी। तो इसकी तरफ़ कदम बढ़ाते हुए जो बलबन ने ये किया कि उसने एक शक्तिशाली सेना की स्थापना करनी शुरू की। उसने समस्त सैनिक अनुदान और जागीरों की जाँच करवाई जो उसके पहले के शासकों ने बांटी थी और उनका नवीन तरीके से वर्गीकरण किया। जैसे प्रथम वर्ग में ऐसे लोगों को रखा जो वृद्ध और निर्बल हो गए थे। उनके गुजारे के लिए वजीफे की व्यवस्था की गई और उनकी जागीरों को खालसा में दे दिया गया। खालसा मतलब सरकारी नियंत्रण। इसके अतिरिक्त शाही दूसरे वर्ग में उन लोगों को रखा गया जो सैनिक सेवा के योग्य थे। इस वर्ग के सैनिकों को उनकी योग्यता अनुसार वेतन निश्चित कर दिया गया और उनकी जागीरों को भी शाही नियंत्रण में ले लिया गया। तीसरे वर्ग के अंतर्गत मृतक सैनिकों के आश्रितों को रखा गया। उनके गुजारे की व्यवस्था के लिए गाँवों से आय दी गई और उनकी जागीरों को भी छीन लिया गया। मृत सैनिकों के आश्रितों ने दिल्ली के कोतवाल फखरुद्दीन के मार्फत सुल्तान से फरियाद की। इस पर सुल्तान ने तीसरे वर्ग के लोगों की जागीरें क्या की? वापस कर दी। इस प्रकार उसने जो पहले के जो जो सेना के अंदर जो दुर्बलताएँ आ गई थी, उनको दूर करने की कोशिश की। दूसरा कदम उसने जो उठाया वो था दीवानी आरिज के पद को प्रतिष्ठित किया। दीवानी आरिज कौन होता था? जो सेना का प्रमुख अधिकारी होता था। बलबन ने उसे अपने मंत्रिमंडल में शामिल कर लिया। सैनिकों की संख्या में भारी वृद्धि हो गई और उनके प्रशिक्षण की भी समुचित व्यवस्था की गई और सुल्तान स्वयं उस सेना के प्रशिक्षण का निरीक्षण करता था। समझ में आया? तो उसने क्या किया महत्वपूर्ण कदम? उसने सेना को संगठित करने के लिए उस पद की प्रतिष्ठा को बढ़ाया। अगला था कि उसने दुर्ग, जो पुराने दुर्ग थे, उनकी मरम्मत करवाई और इसके अतिरिक्त नए दुर्गों का निर्माण कराया, क्योंकि उस काल में दुर्गों का सल्तनत काल में महत्वपूर्ण स्थान था। अगला जो उसने महत्वपूर्ण कदम उठाया वो था न्याय व्यवस्था। यह आप सबको पता है कि वही सुल्तान अपने अपने अच्छे से राज कर पाता है या अपनी समस्याओं को हल कर पाता है, जिसकी न्याय व्यवस्था सुदृढ़ हो। और बलबन निष्पक्ष न्याय व्यवस्था और कठोर दंड विधान का प्रबल समर्थक था। उसने बदायूं के सूबेदार मलिक बकबक को, जो कि सल्तनत का प्रमुख अमीर था, ने सता सता कर अपने नौकर को मरवा दिया था। जब बलबन को यह पता चला कि उसने ऐसा किया है तो उसने उसकी विधवा के सामने कोड़ों से पिटवा पिटवा कर उसको मार दिया, किसको? मलिक बकबक को। इतना ही नहीं, उसने गुप्तचरों को भी कठोर सजा दी जिसने उसको इसकी जानकारी नहीं दी थी। इस घटना से पता चलता है कि बलबन बहुत न्यायप्रिय व्यक्ति था।
और इसका एक अर्थ ये भी निकाल सकता है कि इस प्रकार के दंडों के द्वारा वो अपनी जनता में भय कायम करना चाहता था, ठीक है? अगला जो पॉइंट आता है वो है आपकी गुप्तचर व्यवस्था। आपको पता है कि गुप्तचर व्यवस्था, इसको हम कॉमन भाषा में सीआईडी कह सकते हैं, ये बहुत ज़रूरी थी और उस काल में तो अति आवश्यक थी, क्योंकि एक निरंकुश शासन में कठोर गुप्तचर व्यवस्था होना आवश्यक है। शासक को पूरी जानकारी होनी चाहिए कि कौन किस अमीर क्या कार्य गतिविधि कर रहा है या प्रांतीय सूबेदारों उसके विरुद्ध कोई गुटबाजी तो नहीं कर रहे हैं। तो इस प्रकार गुप्तचर व्यवस्था भी महत्वपूर्ण कड़ी थी। उसने प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों में गुप्तचर नियुक्त किए और गुप्तचरों के ऊपर भी गुप्तचर नियुक्त किए, ताकि यदि कोई गुप्तचर कोई सही सूचना नहीं दे तो उस गुप्तचर के ऊपर जो गुप्तचर नियुक्त है वो उसको सही सूचना दे सके। बलबन के दिनों में गुप्तचर को क्या कहा जाता था? वारिद। वारिद। और गुप्तचर विभाग के प्रधान अधिकारी को वारिद ए मुमालिक कहा जाता था। ये सब क्वेश्चन आपके शॉर्ट नोट में पहुँचे जाते थे कि वारिद क्या होता है या वारिद मुमालिक पद की क्या कार्यवाही होती है तो इस चीज को आपको ध्यान से रखना चाहिए। अगली बात हम करते हैं उस राज्य की वित्तीय स्थिति थी। उसने राज्य की वित्तीय व्यवस्था को सुदृढ़ करने का बड़ा प्रयास किया, क्योंकि कोई भी राज्य तभी सफल हो सकता है जब उसकी उसकी जो वित्तीय सोर्सेज है या वित्तीय स्रोत है वो मजबूत हो। उसने राज्य की आय को बढ़ाने की तरफ पूरा ध्यान दिया। उसने भूमि कर तथा अन्य राजकीय करों की वसूली के लिए महत्वपूर्ण कदम उठाए। हिंदुओं से जजिया, खिराज तथा अन्य कर वसूले गए। अगला जो पॉइंट आता है वो है तुर्क अमीरों का दमन। उसने तुर्क अमीरों का दमन करने के लिए उसने कई तरीके से रास्ते अपनाए, क्योंकि उसको पता था कि अगर ये अमीर ही हैं जो उसके पद को उसके पद को चुनौती दे सकते हैं, क्योंकि वो खुद भी इस अमीर दल का सदस्य रह चुका था, तो उसे उसकी कार्यवाही का सबको पता था। किसी को उसने जहर देकर मरवा डाला, तो किसी को अन्य लोगों के माध्यम से मरवा डाला, किसी को न्याय की ओट में दंडित करने का प्रयास किया। इसके अलावा अपने व्यक्तिगत सेवकों का उसने एक नया दल गठन किया, ठीक है, जो उसके उससे अधिक विश्वस्त थे। इस प्रकार उसने निम्न तुर्कों को ऊँचे पद दिए ताकि जो उच्च पद के जो अमीर हैं, वो जो उच्च वर्ग के जो अमीर हैं, उन वो अपनी गुटबंदी ना कर सके। अगला आता है आपका उपद्रवकारी तत्वों का दमन। जो बलबन था उसने जो उसके राज्य में उपद्रव कर रहे थे, जो दिल्ली के आसपास के क्षेत्रों में लूटमार कर रहे थे, उसका उसने दमन करने का प्रयास किया। इसमें जो सबसे महत्वपूर्ण था वो थे मेवाती, ठीक है। उसने इसमें दमन करने के लिए आसपास के जंगलों को साफ करवाया, जंगलों में छिपे मेवातियों को मौत के घाट उतार दिया, जंगलों में नई नई सड़कें बनवाई गई, सैनिक चौकियाँ कायम की गई और गोपालगिरी में एक दुर्ग बनवाया।
एक वर्ष के भीतर ही उसने मेवातियों के उपद्रव को क्या कर दिया? शांत कर दिया। इसके बाद उसने दुआब के लुटेरों की तरफ़ ध्यान दिया और उस, उस पर भी उसने बहुत अधिक क्या किया? नियंत्रण कर लिया। उसने के केंद्रों बस्तियों को नष्ट कर दिया। यहाँ भी जंगलों को साफ़ करवाया आदि महत्वपूर्ण कार्य कार्य किए। इसके अलावा उसने जो कटेहर के आसपास के क्षेत्रों में जो उपद्रवी थे उनका भी उसने दमन किया। तो हम देखते हैं कि उसने जो उपद्रवकारी थे जिन्होंने राज्य की सत्ता पर हड़कंप मचा रखा था उसको भी उसने दमन करने का प्रयास किया। अगला जो आपका आता है वो है बंगाल की, इसमें आप तुगरिल का विद्रोह देख सकते हैं बंगाल में, कि बंगाल में जो तुगरिल खा था उसने बलबन के विरुद्ध क्या कर दिया? विद्रोह कर दिया। जब जो तुगरिल था उसने अमीर खां को एक बड़ी सेना के साथ तुगरिल का दमन करने के लिए भेजा, परंतु वो तुगरिल से क्या गया? हार गया। बलबन ने अमीर खां को प्राणदंड की सजा दी और स्वयं तुगरिल का दमन करने गया। सुल्तान के आने की सूचना मिलते ही तुगरिल खां लखनौती से भाग गया, परंतु बलबन के आदेश से उसका निरंतर पीछा किया गया और अंत में उसको मौत के घाट उतार दिया गया। इसके बाद सुल्तान वापस आया और लखनौती का शासन अपने छोटे पुत्र बुगरा खा को सौंप के दिल्ली लौट आया। तो हम देखते हैं कि उसने तुगरिल के विद्रोह को भी दबाया। इसके अलावा उसने जो महत्वपूर्ण काम किया वो था उसका सीमांत नीति या मंगोल संकट से सुरक्षा। सीमांत नीति में हमने हम पहले भी देखा था कि उसने जो सेना में सुदृढ़ीकरण किया, उसमें उसने नए नए दुर्ग बनवाए थे। तो उसने जो महत्वपूर्ण कदम उठाए वो थे कि जिन मार्गों से मंगोल आक्रमणकारी आते थे, उन पर नए दुर्ग बनाए, नई सैनिक चौकियाँ स्थापित की, जैसे बठिंडा, सिरसा, अबोहर, भटनेर आदि दुर्गों का उसने निर्माण करवाया। अगला था उसने सीमांत सुरक्षा का दायित्व योग्य एवं विश्वस्त व्यक्तियों को सौंपा, ठीक है। इसके अलावा उसने सीमा प्रांत के पुराने दुर्गों की मरम्मत करवाई और वहाँ भी योग्य व्यक्तियों को रखा। अगला जो आपका आता है कि उसने मंगोलों के अचानक आक्रमण का सामना करने की दृष्टि से उसने साम्राज्य विस्तार की नीति को त्याग दिया। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि बलबन ने अपने राज्य को सुदृढ़ करने के लिए, दिल्ली सल्तनत को सुदृढ़ करने के लिए एक महत्वपूर्ण कदम उठाया। उसने सेना का सुदृढ़ीकरण किया, उसने गुप्तचर व्यवस्था को मज़बूत बनाया, उसने न्याय व्यवस्था की तरफ़ ध्यान दिया, वित्तीय आवश्यकता की तरफ़ ध्यान दिया। तो हम देखते हैं कि एक योग्य राजा को जो कार्य करने चाहिए थे वो उसने सारे किए ताकि जो सल्तनत है वापस से सुदृढ़ हो पाए। इन सभी कार्य करते हुए बारह में क्या हो गई, बलबन की डेथ हो गई। जब हम बलबन की चरित्र का मूल्यांकन करते हैं तो हम देखते हैं कि वो एक सफल और महान सुल्तान बना रहा। उसने एक जो रक्त रक्त और लोह की नीति अपनाई। रक्त के लोह की नीति क्या थी? उसने अपने जो विरोधियों थे उनको उनको नष्ट कर दिया और जो अमीर वर्ग जो जो इल्तुतमिश ने तुर्कान चहलगानी की स्थापना की थी, जो वर्ग शासकों का नियंत्रण का प्रमुख आधार बन गया था, उसने उसको नष्ट कर दिया।
इससे एक तरफ़ तो क्या हुआ, इसका एक फ़ायदा तो ये भी हुआ कि उसने इससे दिल्ली सल्तनत को बाद में चल के अमीरों के साठ घाट का फल नहीं मतलब जो दुष्प्रभाव थे वो नहीं मिले। लेकिन इसका एक दूसरा दुष्परिणाम ये भी हुआ कि जो योग्य व्यक्ति थे या जो जो जिनमें योग्यता थी वो सब मारे चले गए। इससे आगे चल के बलबन के बाद आगे के शासकों को बहुत अधिक मुश्किलों का सामना करना पड़ा। लेकिन बलबन के महत्व को हम नकार नहीं सकते, क्योंकि बल, जो दिल्ली सुल्तान, जो इल्तुतमिश की मृत्यु हो गई थी, उसके बाद जो दिल्ली सल्तनत छिन्न भिन्न हो गई थी, उसको बलबन ने अपनी नीति से वापस उसको सुदृढ़ किया, उसको विघटन होने से बचा लिया। और जो बार बार मंगोल संकट, जो मंगोल आक्रमण हो रहे थे, इसका भी उसने अच्छे से क्या किया, अच्छे से सामना किया। इसीलिए प्रोफेसर हबीबुल्ला ने लिखा है कि बलबन ने बड़ी सीमा तक खलजी राज्य व्यवस्था की पृष्ठभूमि का निर्माण किया। समझ में आया? तो हम देखते हैं कि बलबन का महत्व, हम बलबन को इसलिए चैप्टर को इसमें इंक्लूड किया है कि जो दिल्ली सल्तनत कुतुबुद्दीन ऐबक ने स्थापित की, इल्तुतमिश ने उसको उसका वास्तविक संस्थापक बनाया, उसको सुदृढ़ीकरण किया। बलबन ने उस जो अपनी थी सुगठित नहीं हो पाई थी, वो धीरे धीरे जिसके बाद के शासकों के काल में अपने पतन की ओर अग्रसर हो रही थी, उसको बलबन ने वापस से सुसंगठित किया और उस दास वंश में इसीलिए बलबन का महत्वपूर्ण स्थान है। Okay, thank you.